नमस्कार दोस्तों आपका हार्टिक स्वाकत है हमारे यूट्यूब चाइनल पर दोस्तों आज मैं फिर से एक नए जानकारी के साथ आई हूँ वीडियो देखने से पहले प्लीज मेरे चाइनल को लाइक, सेर और सस्क्राइब बनाना भूले अब बात करते हैं सपने की या जात्र करते हुए देखा है तो इसके क्या संकेत मिलते हैं आए इसके बारे में हम चर्चा करते हैं सपने में बैखना या ट्रेन में सफर करना इस बात की और इशारा करता है कि आप अपने जीवन में जिस गति से और जिस जिसा में आगे बढ़ रहे हैं वह बल्कुल सही है सपने में ट्रेन देखना इस बात का इशारा करता है कि आप अपने जीवन को एक नई दिशा में मौना चाहते हैं और आपने इसकी जो योजना बनाई है वो बिल्कुल सहीकती पर चल रही है मनों बिज्ञानिक तिष्टी से देखें तो आप अपने द्वारा बनाए गए सूलों पर अपना जीवन जीना चाहते हैं जो कि एक सकरात्मक पहलू है अगर आप सपने में खुद को ऐसी ट्रेन का सफर करते हुए देखते हैं जिसमें बहुत भीर है तो यह इस बात का इसारा करता है कि आप अपने जीवन में लोगों से दूरी बना कर रखते हैं और अकेला रहना पसंद करते हैं सपने में ट्रेन चूटना देखना सपने में ट्रेन चूटते देखना या ट्रेन में तेरी से पहुंचना आम तोर पर आपके जीवन की अस्त ब्यस्त की तर्फ की और इसारा करता है या सपना बताता है कि आप अपने जीवन में बहुत ब्यस्त हैं और कुछ परिशानियों का सामना कर रहे हैं जिने आप आने वाले समय में बहुत जल्दी दूर करने वाले हैं यह विशेश रूप से तब परिशान करने वाला होत कि इस परकार का सपना यह बताता है कि आप अपने लक्षे को हासिल करने में कुछ ना कुछ उपाई करते ही रहते हैं लेकिन ट्रेन में देरी से पहुचना आपकी छोटी छोटी गलतियों की तर इशारा करता है जिनने आप सुधार सकते हैं सपने में ट्रेन का देरी से आना इस बात की यो इशारख अपता है कि आपने जीवन में किसी चीज को लेकर बहुत ज़्यादा निरास हो गए हैं क्योंकि आप उस तक पहुंच नहीं पा रहे हैं यहाँ आपको ऐसी चीज की प्रतिक्सा करने की सला देता है क्योंकि जीवन में हर बस तो अपने निश्चित समय पर होती है यहाँ आपको अपने जीवन में जल्दवाजी के लिए किये गए फैसलों के उपर फिर से विचार करने की सला देता है आपको अपने पुरानी देंदारियों का हिसाफ मिल जाए ट्रेन को चूड़ते हुए देखना सपने में ट्रेन को चूड़ते हुए देखना यहाँ बताता है कि आपके जीवन में आप एक अच्छे आपसर का इस्तेमाल करने से चुक गए है पुछ अप तेरसी तकारणों की बज़ा से आपको अपनी योजनाओं को चूड़ने के लिए मजबूर होना पड़ेगा इसका मतलब यह नहीं है कि आपके पास बभिश्य में दूसरे मौके नहीं होंगे लेकिन यह सपना आपकी उस कमजूरी को बताता है कि जिसकी बज़ा से आप अच्छे अपसरों की पेचान नहीं कर पाते है